प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको शनि से जुड़ी एक और नई जानकारी देने वाला हूं। शनि आपकी कुंडली में किस भाव में बैठे हैं, आज मैं आपको शनि से जुड़े कुछ विशिष्ट योगों की जानकारी देने वाला हूं, कुछ ऐसे फल बताने वाला हूं जो आप आज से पहले नहीं जानते होंगे। विशेषकर आज मैं अलग-अलग एक-एक भाव को तो नहीं लूंगा, आपको जन्म कुंडली में जो अलग-अलग तत्व के भाव होते हैं उन भावों में शनि का प्रभाव कैसा होता है उसकी जानकारी देने वाला हूं। अलग-अलग जो त्रिकोण बनते हैं उन त्रिकोणों में शनि का प्रभाव आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। वीडियो बड़ी ही रोचक होगी और शनि का आपको एक नया फल जानने को मिलेगा, कुछ नई जानकारी शनि से जुड़ी आपको प्राप्त होगी। तो इसलिए आप आज की वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें, जिससे आपको शनि से जुड़ा एक नया प्रभाव जानने को मिले। आप किसी भी कुंडली पर इसे लागू करें, आप इसे सटीक प्राप्त कर पाएंगे। अब आइए बिना विलंब के मैं आपको शनि का प्रभाव बताता हूं। आपकी कुंडली में आप देखिए शनि किस भाव में है। अगर आपकी कुंडली में शनि लग्न में यानी प्रथम भाव में, पंचम भाव में या नवम भाव में, इन तीन में से किसी भाव में है, ये जो तीनों भाव है ये मुख्यतः धर्म त्रिकोण के भाव है। पहला, पांचवा, नवा, आप यहां साइड में चार्ट में देख लीजिए। इन तीन में से किसी भाव में शनि है तो ये शनि आपको बहुत अधिक मेहनत करवाता है, बहुत अधिक संघर्षों के बाद जीवन में सफलता दिलाता है। लेकिन जिसके इन भावों में शनि होगा ऐसा व्यक्ति जिद्दी होगा, और अगर ऐसे व्यक्ति ने कोई चीज ठान ली तो अन्य कितना ही मना करे ऐसा व्यक्ति नहीं मानेगा, ऐसा व्यक्ति करके ही मानेगा, किसी की नहीं सुनेगा फिर। और ये भी आप देखेंगे कि जिनके 1, 5, 9 में शनि होता है ऐसा व्यक्ति दूसरों की सुनते नहीं, अपने अनुसार काम करते हैं, अपने नियम कायदों से काम करते हैं। इसीलिए थोड़े हटीले, थोड़े अलग स्वभाव के होते, थोड़े एकांत प्रिय भी कई बार हो जाते हैं। लेकिन जो काम करेंगे सारे नियम कायदे अपने स्वयं के बनाएंगे, धार्मिक होंगे, दूसरों की सहायता करने वाले होंगे, लेकिन अन्य इन्हें हमेशा गलत समझेंगे, इन्हें बहुत कुछ सुनाएंगे, लेकिन इनकी सहनशीलता बहुत गजब की होगी। मतलब आप बोल सकते हैं कि इनको अन्य लोग सुना रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं, इनके छोटे-छोटे काम में गलतियां निकाल रहे हैं, क्योंकि ऐसे लोगों को आप अधिकतर देखेंगे कि जिनके 1, 5, 9 में शनि होते हैं, ऐसे लोगों को अधिकतर ऐसे मिलते हैं जो कोई ना कोई इनको कमियां बताता है कि देखो अच्छा किया वो तो किधर रह गया, लेकिन जो कमियां होती है कि देखो तुमने ये गलत किया, ये तुम ये गलत कर रहे हो, इन्हें बार बार बोलते हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं, अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आपके लिए अच्छी बात है, शनि आपको अच्छा प्रभाव दे रहा है। लेकिन अगर इसका उल्टा हो रहा है कि आपको लोग कोई बोल ही नहीं रहा, आप अपना अपना काम कर रहे हैं और लोग आपको कुछ समझा भी नहीं रहे, तो समझ लीजिए ये शनि आपका खराब है। क्यों? क्योंकि अगर एक पांच नौ में शनि और अन्य लोग आपको बोल रहे हैं, इसका मतलब यह है कि आप अपना काम अभी तक भी सौ प्रतिशत सही प्रकार से नहीं कर पाए। आप जो आपका काम कर रहे हैं पूर्ण रूप से आप सही उसे नहीं कर पाए अभी तक। जब तक आप पूर्ण रूप से सही नहीं कर लेंगे तब तक आपको कोई ना कोई आपकी गलतियां गिनाता रहेगा और उस पर क्रोधित नहीं होना है। आपकी जो धैर्य का गुण है, सहनशीलता है आपकी, उसी का ये शनि टेस्ट लेता है। वही आपको बार-बार तानों के रूप में, कुछ कमियों के रूप में आपको सुनने को मिलता है। उसे सुनिए, समझिए और धीरे-धीरे उसे दूर करने का प्रयास कीजिए। ये शनि धीमी ग्रोथ देता है लेकिन मजबूत ग्रोथ देता है, सफलता के लिए अच्छा होता है। इसलिए एक पांच नौ में शनि है तो बहुत संघर्ष करवाएगा। संघर्ष से पीछे हटे, लापरवाही करी, आलस करा तो पीछे रह जाएंगे, ये बात पक्की है। लेकिन अगर आपने मेहनत कर ली तो ये शनि आपको अन्य के मुकाबले सबसे बढ़िया स्थिति में ले जा सकता है, सबसे अच्छी स्थिति में ले जा सकता है। ये प्रभाव ये शनि देता है। अगर आपकी कुंडली में है, आप मिला पाए, वीडियो में कमेंट करके अवश्य से बताइए। सामान्य प्रभाव बता रहा हूं, विस्तार तो और भी दिया जा सकता है अलग-अलग भाव का, लेकिन वो पहले दे चुका हूं। आज केवल कुछ जनरल बातें बता रहा हूं, इसलिए आप मिलाकर देखिए। इसके अलावा अगर हम अन्य भावों की बात करें, यानी अगर दूसरे भाव में, छठे भाव में या दशम भाव में शनि है, ऐसे व्यक्ति से बिल्कुल ना उलझे। ऐसा व्यक्ति कई बार देखने को मिलेगा जन्म स्थान से दूर चले जाएंगे। मैं आपको सलाह देता हूं, ऐसे लोगों को आपको कुछ बुरा नहीं बोलना चाहिए। ऐसा नहीं कि कुछ गलत होगा, लेकिन वास्तविकता इसके पीछे क्या है, जिनके भी दो छह दस ये अर्थ त्रिकोण के भाव है, इनमें अगर शनि है, आप देख पाएंगे ऐसे जो लोग होंगे एकदम जीरो से स्टार्ट करेंगे। जिनके दो छह दस में शनि है उन्हें तो हंड्रेड परसेंट आप बोल सकते हैं आपने जीरो से स्टार्ट किया है, और जीरो से स्टार्ट करके आप अपने जीवन में जहां भी होंगे अपने दम पर पहुंच पाएंगे। अगर आप देखेंगे ना इनका जीवन, जिनके दो छह दस में शनि होते हैं, तो आप देखेंगे इनको बचपन में या कम उम्र में लोग बोलते हैं कि तुम्हारी औकात ही क्या है, तुम कर ही क्या लोगे। लेकिन जब ये करके दिखाते हैं तो फिर सारे देखते रह जाते हैं और फिर इनको कोई बोल नहीं पाता कुछ भी। मतलब इनको घर परिवार के लोग या अन्य लोग ताने मारते कि तुमसे क्या हो पाएगा, तुम तो कुछ नहीं कर सकते, तुम तो बस अपना ऐसा ही सब गरीबी में जीवन जी लोगे। क्योंकि दो छह दस का शनि बहुत कमजोर स्थिति से व्यक्ति को आगे बढ़ाता है, बहुत जीरो से स्टार्ट करके आगे बढ़ाता है। और अगर दो छह दस में शनि है तो आप बोल सकते हैं ऐसे व्यक्ति को कि यहां पर आपको जीवन में जो प्रभाव मिलेगा वो आप नीचे से चालू करेंगे और फिर ऊपर तक जाएंगे। ये बात आपको समझनी चाहिए।
यहां एक बात बता दूं बीच में रोककर मैं कि यहां पर आप राशियों के प्रभाव जोड़ सकते हैं, उसे मैं आगे बताने वाला हूं इसी वीडियो में, तो आप थोड़ा वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा जिससे आप उन राशियों को भी इसमें जोड़ पाएंगे। जैसे अभी दो छह दस भाव की बात कर रहा हूं तो भाव में देखिए, इन भावों में अगर शनि है आपके, तो ये शनि इस बात को दर्शा रहा है कि आपको अपने जीवन काल में एकदम नीचे से चालू करवाएगा, लेकिन आपकी मेहनत से, कड़ी मेहनत से भूमि, भवन, वाहन एक से अधिक मात्रा में आपके जितने भी सुख है, भले धीरे धीरे संघर्ष के बाद, लेकिन सब कुछ दिलाएगा। और अगर कोई लोग आपको ये बोल रहा है कि तुम्हारी कोई औकात नहीं, तुम कुछ कर नहीं सकते, बिल्कुल हताश होने की जरूरत नहीं है। आप बस अपना काम करते रहे। ये शनि निश्चित ये बात दर्शाता है कि जिन्होंने बोला है आपको कि तुम्हारे पास कुछ नहीं हो सकता, वो खुद आपके पास आएंगे धन मांगने के लिए। ये बात लिख कर रखे, नोट करके रखे, ऐसा आपके साथ जीवन में अवश्य होगा। दो छह दस में शनि है तो बस आपको चाहिए आप अपना काम ईमानदारी से करें, बजाय दूसरों के बारे में, विरोधियों के बारे में सोचने के, अपने काम पर फोकस करें। आप देखेंगे ये शनि आपको जो चाहिए वो दिलाने का काम करेगा। इसीलिए ये जो शनि की स्थिति है बहुत बढ़िया स्थिति है। दो छह दस का शनि सब कुछ दिलाता है, धीरे धीरे संघर्ष के बाद, लेकिन सब मिलता है, बस मेहनत चाहिए होती है। और इतना ही नहीं, ये आपको विशेषकर कोई जानवर वगैरह हुआ, मतलब मैं बोल सकता हूँ कि वो ऐसे आप देख रहे हैं कि इसे कोई परेशानी है, आप परेशानी दूर करना चाहेंगे। अगर आपको ऐसा लगा कि कोई व्यक्ति है जो परेशानी में है, उसकी भी सहायता आप करना चाहेंगे, ये प्रभाव भी शनि देता है। आप मिला के देखिए अपनी कुंडली में, मिलता हो तो वीडियो में कमेंट अवश्य करें जिससे अन्य भी जान पाए। फिर इसके बाद अगर आपकी कुंडली में तीसरे भाव में, सातवें भाव में या ग्यारहवें भाव में, इन तीन में से किसी भाव में शनि है, ये वायु तत्व की राशियां, वायु तत्व का प्रभाव है इनमें, ये जो वायु तत्व का प्रभाव है इन राशियों में, ये तीनों भावों में, ये इस बात को दर्शाता है कि शनि अगर तीसरे, सातवें, ग्यारहवें भाव में है तो ये शनि की मजबूत स्थिति, शनि यहां शुभ होता है। लेकिन शनि तो शुभ हो गया, शनि तो बलवान हो गया। अब बलवान शनि आपको जीवन काल में ये बात पक्की है कि मेहनत बहुत करवाएंगे, क्योंकि अब इन भावों में शनि है, मतलब शनि बलवान है आपकी कुंडली में। अन्य ग्रहों का बल जितना भी होगा, शनि नीच राशि में ही क्यों ना हो, उसका प्रभाव बदलेगा, वो आगे बताता हूं। लेकिन शनि अगर इन राशियों, इन भावों में है, तीसरे, सातवें, ग्यारहवें, ये दर्शाता है ये शनि भी आपको बहुत मेहनत करवाएगा। लेकिन चूंकि शनि की ये अच्छी स्थिति है तो धीरे धीरे करके जीवन में अच्छी उन्नति दे देगा। बाकियों के मुकाबले ये शनि की स्थिति ऐसी है कि जिसमें मेहनत के अनुरूप व्यक्ति को परिणाम देने का यह काम कर देता है। भले व्यक्ति को मेहनत अधिक करना पड़े, संघर्ष अधिक करना पड़े, ये जो योग है तीसरे, सातवें, ग्यारहवें का, इन भावों में शनि होगा तो व्यक्ति को अधिकतर समस्या आती है अपने पारिवारिक जीवन में। तीसरे, सातवें, ग्यारहवें में पारिवारिक और आस पड़ोस के लोग हैं, या मैं कहूँ कि उसके पहचान के लोग हैं, उसके दोस्त मित्र आदि है, इनसे बड़ी समस्या ऐसे व्यक्ति को आती है। इन्हीं से सबसे ज्यादा परेशान ऐसा व्यक्ति रहता है। पारिवारिक तो ठीक है, व्यक्ति सबके लिए करते रहता है, घर परिवार के सबके लिए कुछ ना कुछ कर देगा, लेकिन ये बात देखने को मिलेगी तीसरे, सातवें, ग्यारहवें में अगर शनि है तो व्यक्ति को जो अपने दोस्त मित्र आदि का, सोशल सर्कल का एक सपोर्ट मिलना चाहिए, वो कम रहता है।
ऐसे व्यक्ति को आप ये देख पाएंगे कि तीसरे, सातवें, ग्यारहवें में शनि है तो प्रमुखता के साथ समाज में पहचान अच्छी हो, लोगों से जान, जान पहचान अच्छी हो, अच्छे बड़े उच्च वर्गीय लोग जानते हो, ये सब बातें देखने को मिलती है। व्यक्ति भी अपनी मेहनत से सब कुछ मान सम्मान बनाता है, सभी के लिए सोचता है, सभी के लिए करता है, ये बात देखने को मिलती है। बाकी इसके ऐसे व्यक्ति के पारिवारिक और विशेषकर वैवाहिक जीवन पर थोड़ा नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, उसमें थोड़ी कमजोरी रहती है, विशेषकर वैवाहिक जीवन पर। और बड़े भाई आदि के उनके प्रभाव कमजोर होता है, क्योंकि तीसरे, सातवें, ग्यारहवें का जो त्रिकोण है ये थोड़ा इस तरह का प्रभाव जो बड़े या छोटे भाई बहन और विशेषकर वैवाहिक जीवन, इसके लिए सबसे ज्यादा खराब होता है। फिर इसके बाद अंत में अगर आप देखें तो चौथे, आठवें या बारहवें भाव में, इन तीन में से किसी भाव में अगर आपके शनि है, ये शनि दर्शाते हैं कि जीवन काल में आपको ये वैराग्य वाला गुण प्रदान करेंगे। भौतिकता भी आप में है और वैराग्य वाला गुण भी आप में है, दोनों ही गुण आप साथ लेकर चलेंगे। मतलब एक तरफ तो आप संघर्ष के चलते अपने जीवन में आध्यात्म में जुड़ते रहेंगे, अन्य से तो दूर हो ही जाएंगे, कार्य के चलते, परेशानियों के चलते या फिर अन्य से मिलने वाले धोखों के चलते अन्य से तो आप दूर हो गए, लेकिन जीवन काल में फिर भी आपके मन में अत्यधिक सुख अर्जित करना, धन कमाना आपकी चाहत रहेगी और कहीं ना कहीं ये देखने को मिलेगा कि उसमें आपको जो सपोर्ट मिलना चाहिए अन्य से वो नहीं मिलेगा, इसलिए आप थोड़े बेचैन और फिर अपना एक अगर सहारा किसी को ढूंढेंगे तो वो ईश्वर को ही ढूंढेंगे, क्योंकि ये जो चौथे, आठवें, बारहवें की शनि की स्थिति है, ये तीनों भाव मोक्ष त्रिकोण के भाव है और मोक्ष त्रिकोण में शनि जैसा वैराग्य वाला ग्रह वैरागी पूरी तरह बनाने का काम करता है, संन्यास वाला ही प्रवृत्ति देने का काम करता है। अन्य ग्रहों का सपोर्ट इस शनि को मिल जाए तो व्यक्ति चार, आठ, बारह में अगर हो तो वैसे तो मैं ये कहूंगा कि चलो भूमि, भवन, वाहन सारे सुख भी दे देगा, लेकिन आपको धार्मिकता से अलग नहीं होने देगा, ईमानदारी के काम से अलग नहीं होने देगा। हाँ, एक कमजोरी है इसमें, अगर किसी पापक ग्रह के साथ हो जाए, पीड़ित हो जाए, तो संभव है कि ये आपको मतलब गलत मार्ग से धन कमाने के लिए प्रेरित करे, या आप कभी कभार कुछ ऐसे काम करें जिससे आपको आकस्मिक धन तो मिल जाए लेकिन वो किसी अनुचित कार्य से मिले या दूसरे का नुकसान पहुंचाकर मिले। दूसरों को जैसे आप, आप व्यापार कर रहे हैं, छोटी सी चीज का आपने ज्यादा मूल्य ले लिया तो वो आपको बाद में परेशान करता है। और चार, आठ, बारह का शनि यही करता है कि आपको फिर ये अगर कोई भी गलत काम आपने किया, विशेषकर जैसे चार, आठ, बारह में शनि है तो पिता का संबंध खराब रहेंगे, पिता के जीवन में आपको मतलब संघर्ष देखने को मिलेगा, आपका तालमेल थोड़ा कमजोर रहेगा, माता के स्वास्थ्य में आपके अधिक पैसे खर्च होंगे, आप स्वयं चिंतित रहेंगे, वैवाहिक जीवन में मिला जुला प्रभाव मिलेगा, ससुराल वालों से आपकी बनेगी नहीं, ये सब बातें देखने को मिलती है। अब ऐसी अवस्था में आप देख पाएंगे कि ये सारी स्थितियां आपको अकेला तो कर देंगी, लेकिन अगर आपने पूर्व में अपने घर परिवार के लोग बोलिए या बाहर के लोगों को आपने ठगा है या उनके साथ परेशानी की है, उनको नुकसान पहुंचाया है, तो आप कितने ही धार्मिक क्यों ना हो, आपको ये देखने को मिलेगा कि उम्र बढ़ने के साथ वृद्धावस्था तक आते आते आपके स्वास्थ्य में बड़ी परेशानियां आपको देखने को मिल सकती है। और ऐसी परेशानियां जो आपको लंबे समय तक फिर बिस्तर पर पटकने का काम करेंगे, क्योंकि चार आठ बारह में शनि खराब स्थिति में हो तो सबसे बड़ा और नुकसान वाला काम यही करता है कि आपको पहले तो आप अब देखिए यहां विचार ये ना करें कि मेरी कुंडली में अच्छा है कि बुरा है, आप अपने जीवन को देखिए, आपने किस तरह के काम किए उसे देखिए। अगर आपने अच्छे काम किए तो क्यों चिंता करते हैं, आपको परिणाम अच्छा ही मिलेगा। आपने अगर दूसरे को नुकसान पहुंचाया है, अन्य को अपशब्द कहे हैं, किसी प्रकार से भी आपने, जो गरीब लोग होते हैं, क्योंकि देखो शनि गरीब लोगों का प्रमुख कारक होता है, जो निचले वर्ग के होंगे उनका कारक होता है। अगर आपने उन्हें दुख पहुंचाया है तो आपको भी उतना दुख तो सहन करना ही पड़ेगा जितना उनको आपने दिया है, बल्कि मैं तो कहूँ ज्यादा ही सहन करना पड़ेगा। और उसका सीधा असर वृद्धावस्था में स्वास्थ्य पर आता है। ये पारिवारिक वैवाहिक जीवन का सबसे कमजोर स्थिति है, क्योंकि होते हुए भी आपको वैराग्य वाला प्रभाव देता है, जिसमें आप किसी से जुड़ नहीं पाते, एक अलग अलग कटते जाते धीरे धीरे करके, क्योंकि ये प्रभाव इतना अच्छा नहीं रहता। इसलिए देखने को मिला कि चिंता वाला प्रभाव, तनाव वाला प्रभाव, फिर वो आप अकेले रहे, केवल दिन, दिन भर पूजा पाठ करते रहे या फिर अपने कार्य में लगे रहे, इसी सब बातें आ जाती है। फिर अन्य से इतना मतलब आपको रह नहीं जाता। तो ये चार आठ बारह का शनि है। तो ये तो आपने अपनी कुंडली मिलाया। अब आप बताइए कितना मिलता है कितना नहीं मिलता, वीडियो में कमेंट कर दीजिए इतना तो आप। बाकी अब आपने देखा राशि, अब क्योंकि आप जिस भी भाव में शनि होगा उस भाव में कोई ना कोई राशि भी लिखी होगी, एक से लेकर बारह तक की। अब आपको क्या देखना है, आपकी कुंडली में शनि किसी भी भाव में है, वहां देखिए कि वहां राशि कौन सी है। जैसे आपने देखा कि आपके शनि कुंडली के तीसरे, सातवें या फिर ग्यारहवें भाव में, जो तीसरा सातवां ग्यारहवां भाव है वहां पर शनि है, लेकिन किस राशि में है, या तो दो नंबर की राशि में है या छह नंबर की राशि में या दस नंबर की राशि में है। तो ये शनि आपको घर परिवार से दर्शा रहा है कि आपको दूर रखेगा, अलग करेगा, लेकिन उसके साथ में आपकी रुचि बढ़ जाएँगी धन कमाने, अधिक से अधिक कमाने के लिए, क्योंकि दो छह दस की राशियां भी आ गई इसमें। और आप फिर ये बोल सकता हूं मैं कि शनि किसी भाव में भी है, दो छह दस वाली राशि में है, आप नीचे से चालू करेंगे और फिर ऊंचाई तक जाएंगे। आपको लोग ताने मारेंगे, क्या है तुम्हारे पास, आपको बूढ़ा बड़ा बोलेंगे सब, मतलब आपके साथ बचपन में आप देखेंगे कि बहुत परेशानी रहेंगी, लेकिन आप अपने दम पर अपनी मेहनत से सब कुछ अर्जित कर लेंगे। एक और बात मैं कहूंगा कि आपने राशि का प्रभाव जानना है तो क्या करें, आप देखिए कि काल पुरुष की कुंडली में वो राशि कहां पर आती है। जैसे आपने देखा मेष राशि में शनि है, अब मेष राशि कहां पर आती है, पहले भाव में आती है। तो पहले भाव की राशि तो आप देखिए जो मैंने एक पांच नौ वाला प्रभाव बताया शनि का, वो वाला प्रभाव मिलाकर देखे, दोनों को मिलाए। एक तो आपकी कुंडली में शनि जहां पर है, जैसे मान लीजिए चतुर्थ भाव में शनि है लेकिन मेष राशि में है, तो यहां पहले देखा आपने चतुर्थ भाव को, अब आपको मेष राशि देखना है, तो मेष राशि काल पुरुष की पहली राशि है। तो आप वीडियो में पीछे जाए, जहां पर मैंने लग्न, पंचम और नवम का प्रभाव बताया है, वहां पर जाकर देखिए कि उसका क्या प्रभाव आता है। आप दोनों को मिलाए, दोनों आपके जीवन पर मिलते नजर आएंगे। जिसका प्रभाव मजबूती से आ रहा होगा, जो ज्यादा मजबूत होगा वहां पर, जैसे किसी भाव में राशि बलवान होती है, किसी भाव में वो भाव का महत्व तो है ही, दोनों प्रभाव आपके जीवन में मिलेगा। तो आप मिलाकर देखिए, आपकी कुंडली में शनि के दोनों गुण मिलेंगे, राशि वाला भी, राशि मतलब कैसे, काल पुरुष के किस भाव की राशि है वो देख लीजिए, और उसे फिर इसी भाव के अनुसार आप देखते जाइए। आपकी कुंडली में आप वीडियो में पीछे करें, कुंडली में जिस राशि में उस हिसाब से आप देखिए और क्या प्रभाव आपको मिला वीडियो में कमेंट करके बताएं, बातें कितनी सही लगी आप ये बता सकते हैं। बाकी आज की छोटी वीडियो थी लेकिन उपयोगी थी, आप इसे वीडियो को देखिए, समझे, और अगर सही लगता हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य से कर लीजिए। बाकी आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।